हेलो बच्चों, तो आज हम जो स्टार्ट कर रहे हैं वो कर रहे हैं S N one and S N two. ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक रहेगा, तो आप इसको बहुत ध्यान से सुनेंगे और एक कंडीशन है तब आपको ये समझ में आएगा। आप नोटबुक, पेन और जो आपको बोला जाए साथ साथ में उसको समझें, खुद भी करके देखें तो आपको ज़रूर समझ में आएगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। एस एन वन, सबसे पहले आप ये बताइए कि एस एन वन का मतलब क्या होता है और एस एन टू का मतलब क्या होता है। एस एन वन और एस एन टू का मतलब बताइए क्या होगा। देखो, एस एन वन, ये एस का मतलब है सब्सटीट्यूशन, एन का मतलब है न्यूक्लियोफाइल, वन का मतलब है फर्स्ट ऑर्डर। यहाँ पे भी substitution, nucleophilic, second order reaction. अब ये फर्स्ट ऑर्डर, सेकंड ऑर्डर, यहाँ इसका मतलब क्या होगा। अब देखो, आपको सब्सटीट्यूट करना है और किसको करना है, एक न्यूक्लियोफाइल पहले ही होगा और दूसरा आएगा वो उसको उठा के वहाँ से फेंक देगा, ठीक है ना। अब जैसे कि आपके पास है, ऐसे हम मानते हैं ये सी एच थ्री यहाँ जुड़ा है, ये कार्बन है, यहाँ एच जुड़ा है, ये एच जुड़ा है और यहाँ पे लगा हुआ है क्लोरीन। अब मुझे ये बताओ कि ये जो हेलोजन जहाँ पे जुड़ा हुआ है वो कौन से कार्बन से जुड़ा हुआ है, प्राइमरी से, सेकेंडरी से या टर्शरी से? बोलो। प्राइमरी से। बहुत अच्छे, प्राइमरी कार्बन है क्योंकि आप इसको नॉर्मल भी तो लिख सकते हो ना। कैसे, ये C H three, C H two और सी एल, कोई नई बात नहीं लिखी। तो जो सी एल है, अब इसको रिप्लेस करने के लिए अब मान लीजिए आपने लिया है के ओ एच या एन ए ओ एच लिया है, कोई भी आप मान लीजिए के ओ एच मान लेते हैं। अब ये है न्यूक्लियोफाइल। अब ये क्या है, अब नॉर्मल समझेंगे, ये इसके ऊपर अटैक करे और क्लोरीन यहाँ से बाहर निकले, ये अटैक करेगा और ये कहेगा कि भाई अब तू बाहर निकल, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है कंपैरिजन टू सी एल। तो इसको बाहर निकाला गया, इसने यहाँ पे अटैक किया और ये क्या बन गया, तो ये क्या बन गया, ये बन गया C H three C H two और यहाँ आ गया ओ एच, एल्कोहल बन गया। पहले हम एल्कोहल से बना रहे थे एल्केन्स को, हेलो एल्केन्स को, अभी हमने अल्कोहल को फॉर्म किया। तो ध्यान से समझेंगे कि वो सब कुछ हुआ कैसे होगा कि आपके पास, आप एक रिप्रेजेंटेशन समझें कि ये कार्बन है। अगर आप ऐसे बनाते हैं किसी भी चीज़ को, और एक आप डैश से दिखाते हैं, ये वेज होता है, ये डैश होता है, और दो चीज़ आप प्लेन में बना दें। तो इस जो वेज से हमने बनाया है इसका मतलब क्या है, ये हमारी तरफ ये चीज़ आ रही है, डार्क हो रही है। अब बिल्कुल आपके कोई सामने खड़ा हो जाएगा तो अंधेरा सा आ जाएगा, ज़्यादा डार्क हो जाएगा। तो इससे याद रखें कि ये जो हमारे सामने अपनी तरफ की ओर है और ये जो हमारे से पीछे है, ठीक है। अब क्या है कि अगर न्यूक्लियोफाइल SN2 की हम बात कर रहे हैं, पहले किसकी, SN2 की। अब यहाँ क्या है, ये कार्बन है और यहाँ है क्लोरीन और यहाँ CH3 लगा हुआ है और ऊपर क्या लगा हुआ है, H लगा हुआ है और ये भी H है। H ज़्यादा हिंड्रेंस नहीं देता। अब जो आने वाला जो OH नेगेटिव है, अब वो यहाँ से अटैक नहीं करता, ऐसा नहीं है। तो ये क्या चल रही है कि तब भी ये कहाँ से अटैक करेगा, फिर पीछे से। कहाँ से अटैक करेगा, पीछे से। ऐसा क्यों होता है, क्योंकि ये भी एक बड़ा न्यूक्लियोफाइल है। स्टेरिक, स्टेरिक हिंड्रेंस होने के कारण OH नेगेटिव कहाँ से अटैक करता है, पीछे से। जैसे कि भाई आपके पापा आ रहे हो, ठीक है ना, तो आप कहाँ से एंट्री मारते हैं, फिर पीछे से। मम्मी कहती है पीछे से आ जा, नहीं तो पिटेगा फिर, ठीक है। फिर इसी वजह से कि यहाँ तो हिंड्रेंस है, ये भी कम नहीं है, तो ये तो जैसे ही यहाँ से आगे से निकलेगा, आपके पापा आपको ढूँढने के लिए जा रहे हैं, तो आप कहाँ से घुसेंगे, पीछे से, कि मैं तो यहीं था, ठीक है। तो ये क्या है, इन्वर्जन होता है। कहाँ क्या होता है, इन्वर्जन, क्योंकि स्टेरिक हिंड्रेंस होने के कारण जो न्यूक्लियोफाइल है वो कहाँ से अटैक करता है, पीछे से। तो अब आपको जो स्ट्रक्चर पहले कैसी दिखाई दे रही थी, देखो पहले कैसे था, हमने ऐसे बनाया था, भाई ये CH3 है और यहाँ पे Cl है, हम तरीका हमारा कुछ भी हो सकता है। तो अब आपको न्यूक्लियोफाइल यहाँ नहीं दिखाई देने वाला, अब आपको CH3 यहाँ दिखाई देगा, H यहाँ पे, ये H और यहाँ पे क्या आ जाएगा, OH। तो इन्वर्जन होता है। इसका मतलब क्या, अगर आपको स्टीरियो दिखानी हो तो मान लीजिए पहले यहाँ पे क्या था, Cl था और यहाँ पे कोई ग्रुप जुड़ा हो जैसे CH3 जुड़ा है, तो आप बाद में क्या देखेंगे, तब SN2 REACTION complete हो जाएगी, OH नेगेटिव आ जाएगा, तो यहाँ पे तो आपका CH3 आ जाएगा, मतलब सॉरी यहाँ पे तो आपका CH3 आ जाएगा वेज पोजीशन पे, और यहाँ अटैक जो डैश पोजीशन से करेगा इन्वर्जन, वो कौन आ जाएगा, पीछे से कौन आएगा, OH नेगेटिव। तो इन्वर्जन यहाँ पे होता है। ये एक एग्जाम्पल था, नॉर्मल था, तो आप इसको समझेंगे ध्यान से कि इन्वर्जन होता है किसमें, SN2 में क्या हो जाता है, इन्वर्जन। अब इसको SN2 क्यों बोला गया है, इसको SN2 क्यों बोला गया है, भाई दो मॉलिक्यूल किस बात के हैं। तो ये जो रिएक्शन है वो आपके हैलाइड के ऊपर भी, जो एल्काइल हैलाइड है उसके ऊपर भी डिपेंड करती है, उसकी कंसंट्रेशन के ऊपर भी डिपेंड करती है, और साथ में किसके ऊपर डिपेंड करती है, जो आपका न्यूक्लियोफाइल है उसके ऊपर भी डिपेंड करती है, मतलब OH नेगेटिव के ऊपर भी डिपेंड करती है। तो कितने मॉलिक्यूल हो गए, दो मॉलिक्यूल हो गए। तो जो आपका रेट है वो इन दोनों मॉलिक्यूल के ऊपर डिपेंड करता है, इसी वजह से SN2 REACTION बोली गई है। ठीक है, बोलो। ओके, तो इसकी कंडीशन क्या हुई SN2 की? SN2 की कंडीशंस क्या हुई कि स्टेरिक हिंड्रेंस नहीं होनी चाहिए, भीड़ भाड़ नहीं होनी चाहिए कि चारों ओर भाई कुछ लगा हो। मतलब आपसे पूछा जाए भाई एक तो C H three C L है, एक C H three C H two C L है, और एक आपके पास ऐसे बना रखा है किसी ने, ये सी एच थ्री है, ये सी एच थ्री और यहाँ पे एच और ये सी एल। तो फास्ट SN2 बताओ किसमें होगी? आप बोलेंगे इसमें ज़्यादा होगी क्योंकि यहाँ तो कोई हिंड्रेंस है ही नहीं, चारों तरफ क्या है इसकी एच है, और एच का तो हम कुछ मानते ही नहीं है, ठीक है ना। तो बहुत आसानी से न्यूक्लियोफाइल पीछे से आके एंट्री मार सकता है, समझ गए ना? बोलो, ठीक है। और SN2 के लिए स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल होना ज़रूरी है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल। अब आप SN1 को समझें, किसको? SN1 को। SN1 में क्या है, फर्स्ट ऑर्डर है, substitution nucleophilic first order reaction है। इसका मतलब ये हुआ कि ये किसी एक ही मॉलिक्यूल के ऊपर डिपेंड करती है, ये न्यूक्लियोफाइल के ऊपर डिपेंड नहीं करती है। किसके ऊपर डिपेंड नहीं करती? न्यूक्लियोफाइल के ऊपर डिपेंड नहीं करती है। इसमें क्या चीज़ होती है कि आपके पास जितना ज़्यादा स्टेरिक हिंड्रेंस होगी उतनी ज़्यादा SN1 fast होगी। इसका कारण क्या है? ये आपके पास टर्शरी हैलाइड है, टर्शरी है कि नहीं है बताओ मुझे, ये कौन सा हैलाइड है? टर्शरी हैलाइड, क्योंकि जिस कार्बन से हैलोजन जुड़ा हुआ है वो तीन कार्बन से फर्दर जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो टर्शरी है। अब देखो क्या चीज़ होगी, अब कोई इतना स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल नहीं होगा, जैसे हम H2O को ले सकते हैं तो वो इतना स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल नहीं है। और अब की बार क्या होना है, आएगा तो वही OH नेगेटिव, पर क्या होना है, पहले Cl negative अपने आप बाहर चला जाएगा, उसको कोई ज़बरदस्ती की ज़रूरत नहीं है, वो खुद से चला जाएगा। क्यों ऐसा हो रहा है, इतना सीधा क्लोरीन कैसे बन गया? तो ये इसलिए बना ये क्लोरीन इतना सीधा साधा क्योंकि आप क्लोरीन को एक बार बाहर निकाल दीजिए, Cl negative के फॉर्म में जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा। वैसे तो किसी भी आयन के ऊपर चार्ज का होना एक बहुत भारी दुख होता है, पर यहाँ पे क्या हुआ, अब देखो, मान लीजिए आपको आपके सारे पैसे छीन लिए जाएं, ठीक है ना, आपके सारे पैसे छीन लिए जाएं, आपको कंगाल बना दिया जाए, ठीक है, पर आपके, आपको पता है कि भाई ये तो कोई दिक्कत नहीं है, मेरे पैसे छीन लिए गए, मेरे पास तो भाई और यहाँ पे मेरा तो ये जुगाड़ है, मेरा वहाँ जुगाड़ है, मैं ये कर लूँगा, मैं वो कर लूँगा। मतलब कि अगर आपके अकेले के आपके पैसे छीन लिए जाएं, पर कहोगे मेरा तो भाई अभी भाई है मेरे पास, तो मेरी बहन के पास इतने पैसे, मेरे तो भाई के पास इतने, मतलब आपके पास जुगाड़ है। तो ये जो कार्बोकैटायन बना है ये बहुत ज़्यादा स्टेबल बना है। ये जो कार्बोकैटायन यहाँ पे बना है वो बहुत ज़्यादा स्टेबल है, क्योंकि इस कार्बन को देने के लिए एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन सी एच थ्री हैं। अगर आप कंगाल हो चुके हैं तो आपको डोनर चाहिए। क्या चाहिए? डोनर। इसके पास तीन तीन डोनर है, भला इसको किस चीज़ की दिक्कत है? ये कौन सा दुख मानेगा? कोई दुख नहीं है। दिखाने का दुख ये छोड़ेगा कि वो ये मेरे ऊपर तो चार्ज है, ताकि ये इसको दे पाए, ठीक है ना। तो इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आया, दुख तो आया, पर इसके पास तीन तीन डोनर हैं, इसीलिए क्लोरीन बहुत आराम से चला गया और इसी को कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे देखो एस एन टू में ट्रांजिशन स्टेट आती है, एस एन वन में एक इंटरमीडिएट बनता है। कार्बोकैटायन को हम क्या बोलते हैं? इंटरमीडिएट बोलते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे बना इंटरमीडिएट जो कि बहुत ज़्यादा स्टेबल है कार्बोकैटायन। तो इसी वजह से सिर्फ इसकी जो एल्काइल हैलाइड है उसकी कंसंट्रेशन के ऊपर जो आपकी रिएक्शन है उसका रेट डिपेंड करता है, आपके न्यूक्लियोफाइल के ऊपर इसकी कोई डिपेंडेंसी नहीं होती है, ठीक है। तो आप जो रेट लिखते हैं वो सिर्फ जो कार्बोकैटायन है या जो एल्काइल हैलाइड है आप उसके ऊपर वो स्टेप बोलते हैं कि भाई वो उसी के ऊपर डिपेंड करता है जो एल्काइल हैलाइड होता है। अब देखो दो स्टेप होते हैं किसी भी रिएक्शन में, एक स्लो स्टेप होता है और एक फास्ट स्टेप होता है। फास्ट का मतलब क्या होता है? वो फटाफट कोई भी चीज़ रिएक्ट कर जाए। स्लो का मतलब क्या होता है? जो धीरे धीरे हो रही है। तो जो आपका रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है वो स्लो स्टेप होता है, और यहाँ पे जो रेट डिटरमाइनिंग और यहाँ पे जो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है वो Cl का बाहर निकलना है। अब स्लो स्टेप को रेट डिटरमाइनिंग स्टेप क्यों बोला गया? देखो आप कैसे समझेंगे। मान लीजिए शादी है, क्या है? शादी है, आपने बहुत सारी तैयारियां कर ली, टेंट टूंट लगा दिया, खाना सब कुछ जचा दिया है, सारी जगह ये गोलगप्पे जचा दिए, सब कुछ आपने सब कुछ सेटल कर लिया है, सब कुछ सेटल हो चुका है, पर बारात नहीं आ रही है। दस बज गए, ग्यारह बज गए, बारह बज गए, आपने कितनी ही फास्ट काम किया, कोई फर्क नहीं पड़ा, कोई भी फर्क नहीं पड़ा। तब तक बारात आएगी नहीं, आपके गोलगप्पे यूं ही रखे रहेंगे। बात समझ गए? आपने फास्ट काम किया, बारात तो नहीं आई ना, तो शादी थोड़े हो जाएगी, रेट रिएक्शन कंप्लीट नहीं हो सकती। तो जो हमेशा जो रेट डिपेंड करता है वो किस स्टेप पे डिपेंड करता है? स्लो स्टेप पे डिपेंड करता है।
ठीक है, तो जो Cl का बाहर निकलना है वो यहाँ पे कौन सा स्टेप माना जाता है, स्लो स्टेप माना जाता है। इसी वजह से जो रिएक्शन है वो सिर्फ एल्काइल हैलाइड पे डिपेंड करती है, उसी की कंसंट्रेशन पे, इसी वजह से इसको SN1 बोला गया। तो SN1 में जो अब अटैक होता है न्यूक्लियोफाइल का, अब इसको कोई पीछे से तो आने से रहा, अब क्योंकि वहाँ तो भीड़ है तो वो कहाँ से आएगा, आगे से ही। वहाँ पे जैसे कोई पीछे से अटैक कर रहा था उसको बोल रहे थे इन्वर्जन, क्योंकि इन्वर्ट हुआ। यहाँ पे STEROCHEMISRTY इन्वर्ट नहीं होती, यहाँ पे रिटेंशन होती है, जहाँ था वहीं आ गया। क्या बोला गया है, रिटेंशन। भाई जहाँ था वही आ गया, दोबारा से वही टेंशन आ गई है, जहाँ से गई थी टेंशन उधर ही आगे खड़ी हो गई रिटेंशन। ये ऐसा नहीं वैसे ही बकवास कर रहे हैं, ठीक है। तो नहीं, नाम इसका यही है रिटेंशन। में आ गई तो यहाँ पे जो थ्री डिग्री का रेट होगा वो सबसे ज़्यादा, फिर टू डिग्री का, फिर वन डिग्री का, ठीक है। सबसे फास्ट इसमें तो आप सोचे ही मत कि यहाँ पे आपकी SN1 REACTION होने वाली है, क्योंकि उसको हिंड्रेंस चाहिए होती है, मतलब कि कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी चाहिए होती है, वो मस्ट है। बात सबको समझ में आ रही है? देखो क्या क्या जो हमने मेन चीज़ें पढ़ी कि SN1 आपको समझ में आ गया होगा, SN1 में थ्री डिग्री होना ज़रूरी है, मतलब हिंड्रेंस होनी ज़रूरी है, और यहाँ पे क्या होता है, रिटेंशन होता है, और स्लो स्टेप आपको पता चल गया होगा कि जिसमें क्या है, क्लोरीन बाहर निकलता है, और यहाँ पे क्या बनती है, क्या बनता है यहाँ पे, इंटरमीडिएट बनता है। यहाँ कोई इंटरमीडिएट नहीं, ट्रांजिशन स्टेट आती है। ट्रांजिशन स्टेट किसको बोलते हैं, जैसे आपका ऐसे था कि यहाँ पे OH आ गया और एक ऐसी स्टेज होगी जिसमें क्लोरीन अभी बाहर निकली है और यहाँ पे और सब कुछ जुड़ा हुआ है जो जो इसमें था, तो इसको बोलते हैं हम ट्रांजिशन स्टेट। इसमें वन डिग्री का सबसे ज़्यादा होता है, फिर टू और थ्री में तो आप बोलो ही मत, ठीक है। और इसमें दोनों पे ऊपर, दोनों के ऊपर डिपेंड करता है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल, और वो सब कुछ होना चाहिए, ठीक है। अब मुझे आप इसमें बताइए, आपको ऐसे पहाड़ बना के दे दिए जाएं, अब यहाँ ऐसे मत करना, ठीक है, वो बचपन की तुम भाई हम तो ऐसे पहाड़ बनाते थे। अब इसका मतलब समझ गए होंगे, ये कार्बन है, ये भी कार्बन है, कार्बन, कार्बन और कार्बन, ठीक है। तो इसमें ऐसे बना दिया जाए तो ये कौन से डिग्री की कार्बन है, बोलो, सेकेंडरी। और यहाँ पे एक और टांग दे तो कोई, तब समझ जाओगे टर्शरी हो जाएगा। तो इसमें इंटरमीडिएट रहती है, SN1 भी हो सकता है, SN2 भी। अब कैसे डिसाइड करोगे सेकेंडरी में? अगर स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल हुआ, अगर स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल हुआ तो SN2 हो जाएगी, अगर वीक जैसे पानी हो गया तो उसमें कौन आ जाएगा, बोलो, SN1 हो जाएगी। SN1 में सिर्फ एक चीज़ की तरफ जाओ, स्टेबिलिटी और हिंड्रेंस की तरफ। स्टेबिलिटी होनी चाहिए कार्बोकेटाइन की या फिर हिंड्रेंस होनी चाहिए।
जैसे ये दे रखा है, आप ये चीज़ ध्यान रखेंगे कि इस तरफ जो है टर्शरी की तरफ, टर्शरी हैलाइड की तरफ SN1 बढ़ रहा है और इस तरफ क्या बढ़ रहा है, SN2 बढ़ रहा है। अब आपके पास ये एग्जाम्पल है, इसको बताना मुझे कि क्या बोलते हैं, जिसने बताया वो खुद से एक टॉफ़ी खा लेना मेरे नाम से। यहाँ पे आपके पास है ये, अब ये विनाइलिक है कि एलाइलिक है? एलाइलिक कैसे? क्योंकि हमने कहा था अगर डबल बॉन्ड वाले कार्बन से ही Cl जुड़ा है तो वो सोचता है मैंने विक्ट्री पा ली है, तो विनाइलिक है। अगर डबल बॉन्ड के जो नेक्स्ट कार्बन उससे क्लोरीन जुड़ा है तो वो एलाइलिक है। तो इसकी स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। जैसे ही यहाँ से क्लोरीन बाहर निकला, जैसे ही यहाँ से क्लोरीन बाहर निकला तो बोलो बच्चों यहाँ क्या हो गया, यहाँ पे आ गया पॉजिटिव चार्ज। अब यहाँ पे जैसे हरियाणा में जेबीटी से बड़ा कोई कोर्स नहीं और केमिस्ट्री में रेजोनेंस से बड़ी कोई स्टेबिलिटी नहीं। अब क्या होगा, ये जो डबल बॉन्ड है वो क्या कहेगा, भाई दिक्कत मत मान, मैं तुझे क्या है इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा हूँ, तो ये इसको इलेक्ट्रॉन देता है। ये इलेक्ट्रॉन इसको पास कर दिए गए हैं। अब इस जो ये कंगाल हो गया था ये इसका सारा ख़त्म, इसके बैंक बैलेंस में ज़ीरो अब नहीं है, इसके बैंक में पैसा आया थोड़ा बहुत, तो ये ऐसे बना। पर अब की बार ये पॉजिटिव बन गया क्योंकि ये दानी बनने की कोशिश कर रहा था। ये ऐसे ही चलता रहता है, तो रेजोनेंस से बड़ी स्टेबिलिटी कोई नहीं होती अपनी केमिस्ट्री में। तो एलाइलिक, अगर एलाइलिक है और नॉर्मल आपका सेकेंडरी या उसकी बात की जा रही है तो जहां रेजोनेंस है वो ज़्यादा फास्ट SN1 देगा। अब आपके पास मान लो ऐसे है, अपनी नोटबुक पेन उठाएं और एक बार ऐसे ही अपना पेन चलाना शुरू करें कि कैसे होगा क्या होगा, नहीं तो ऐसे ये डबल बॉन्ड मैं ही घुमाती रह जाऊंगी, आपसे कुछ नहीं घूमेगा पेपर में, फिर आपका सिर्फ दिमाग घूमेगा। ये है, मान लो यहाँ Cl था तो ये बाद में हम चार्ज लगा देंगे, ये Cl बाहर निकला होगा तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज आया। अब देखो ये पॉजिटिव चार्ज आ गया यहाँ पे, अब ये फिर से डबल बॉन्ड है यहाँ पे, ये डबल बॉन्ड क्या कहेगा, भाई मैं दे रहा हूँ तुझे, तू ये रख। और फिर क्या होगा, और ऐसे लगाना होता है रेजोनेंस के लिए, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। अब क्या हुआ, ये आ गया डबल बॉन्ड यहाँ पे, क्योंकि इसने इसको इलेक्ट्रॉन दिए तो ये डबल बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट हुआ, ये CH2 का चार्ज खत्म हो गया, खत्म हो गया। अब देखो और डबल बॉन्ड you के यू है जहां पे वे थे पहले से, इस कार्बन ने हवा खाई, इसने डोनेट किए तो इसके ऊपर आ गया पॉजिटिव चार्ज। अब ये कार्बन हवा खाएगा, भाई मैं दे रहा हूँ, इसने इसको दिया, ये डबल बॉन्ड इस नेक्स्ट वाले उस पर शिफ्ट करो, कर रहे हो बहुत अच्छे। अब क्या हुआ, और जो जैसे उसको वैसे ही बना दो, जै, जैसा तुमने बनाया वैसे ही बनाओ, इसका ऐसे ही है। अब की बार इसने नेक्स्ट वाले को दे दिया, अब इसके ये कंगाल हो गया, इसके ऊपर पॉजिटिव आया। अब ये वाला शिफ्ट कराओ, ये वाला जो डबल बॉन्ड है ये इस नेक्स्ट पोजीशन पे दो, फिर आपका देखो क्या बन जाएगा। बनाओ बनाओ, अब जो जैसा था उसको वैसे ही बना दो, ये सी एच टू। अब की बार कौन पॉजिटिव बना, इस वाले कार्बन ने दिया, इस वाले ने दिया और यहाँ पे डबल बॉन्ड आ गया। अब की बार फिर क्या करोगे, इससे दिलवा दो, फिर से इसके ऊपर पॉजिटिव आ जाएगा। तो देख लो इतनी ज़्यादा रेजोनेंस हो रही है इसको देने के लिए। तो बोलो एस एन वन होगी कि एस एन टू होगी, बोलो बोलो एस एन वन, क्योंकि कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल बनेगा। ठीक है, अब एक क्वेश्चन बताओ बच्चों, ये एनसीईआरटी ने पूछा है, क्या पूछा है? एक तो ये, ये दिख रहा होगा आपको, इन दोनों में से फास्ट एस एन टू कौन देगा, बताओ मुझे, सोच समझ के बताना, ऐसे ही मत बोलना। एक तो यहाँ पे लगा है सी एल, क्या लगा है सी एल, और एक लगा है C H two C L. तो S N two, S N two के लिए सोचो क्या कंडीशन, भाई स्टेरिक हिंड्रेंस नहीं होनी चाहिए और प्राइमरी डिग्री का होना चाहिए। एस एन टू, टू से ये मत ध्यान रखना भाई सेकेंडरी टर्शरी नहीं, एस एन टू है तो फर्स्ट डिग्री का हो, फर्स्ट डिग्री का, और एस एन वन है तो थ्री डिग्री का हो, वो उतनी अच्छी बात होगी, या फिर रेजोनेंस हो। हमें ढूंढना है एस एन टू के लिए। एस एन टू में अब कार्बन की थोड़ी इसकी जासूसी करो, ये वाला कार्बन अच्छा भाई तो हमसे कैसे बच जाएगा, हम तुझे ढूंढ लेंगे। ये एक कार्बन से जुड़ा, ये दो कार्बन से जुड़ा, भैया ये तो दो डिग्री का निकल आया। इस वाले कार्बन की देखो ज़रा, ये कैसे कार्बन है, ये आपको पता होगा भाई ऐसे ऐसे ये कार्बन है, यहाँ भी कार्बन है, ये कार्बन है, फिर ये ऐसे कार्बन है, ये सी एल जुड़ा है, ये तो एक ही कार्बन से जुड़ा हुआ है ना, ये वाला कार्बन सिर्फ एक कार्बन से जुड़ा हुआ है, इसकी नहीं देखनी ये कितनों से जुड़ा, हमें इससे मतलब नहीं है, जिससे क्लोरीन जुड़ा है वो देखो, वो सिर्फ क्या है एक ही कार्बन से जुड़ा है, मतलब प्राइमरी। तो बोलो एस एन वन कौन फास्ट देगा, ये वाला। अब मान लो एक जगह आयोडीन जुड़ा है, एक जगह क्लोरीन जुड़ा है, ब्रोमीन जुड़ा है, तो जो सबसे अच्छा लिविंग ग्रुप कौन है, आयोडीन, क्योंकि बड़ा साइज है, इतनी ज़्यादा इसकी स्टेबिलिटी होती नहीं है, तो बहुत जल्दी भाग, भाग जाता है इधर से। ठीक है, तो इसी वजह से इस ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये वाला है, एक में तो एस एन वन ही पूछा है क्योंकि दोनों ही प्राइमरी हैं, तो इसमें आई जुड़ा इसमें सी एल, तो जल्दी कौन भागेगा, आई भागेगा, और एच नेगेटिव बहुत जल्दी कोई भी न्यूक्लियोफाइल आके बहुत जल्दी अटैक कर देगा, तो सबसे फास्ट इन दोनों में से फास्ट कौन दे देगा, आयोडीन वाला। ठीक है, आपको एक ही काम करना है, प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी आप पहचान गए तो बहुत अच्छी बात है।